जय हिंद everyone, welcome to day 16 of vocabulary session. Day 16 में भी इंस्ट्रक्शन सेम है जैसे मैं आपको पहले देता आ रहा हूं। जितने भी स्टूडेंट सेशन को सीक्वेंस में देख रहे हैं और जो भी इंस्ट्रक्शंस को फॉलो कर रहे हैं, तो मैं होप नहीं करूंगा, मैं इस बात का एश्योरेंस दे सकता हूं आप इंप्रूवमेंट हो रहे हो। आपके अंदर वो चोर नहीं होना चाहिए कि जो काम चोरी करवाता है कि लिखते नहीं है, या फिर मैं एक छोटी सी बात भी बोली थी आपको कि आप कहीं भी कोई कमेंट करते हो तो कमेंट करते हुए भी वहां पे वोकैबुलरीज लिखें। अगर आप इस तरीके से इंस्ट्रक्शंस को फॉलो कर रहे हो, कॉपीज में भी नोट कर रहे हो, याद भी कर रहे हो और पार्टिसिपेट भी कर रहे हो, इवन बोल भी रहे हो मेरे साथ साथ जब मैं वोकैबुलरीज का प्रोनाउंसिएशन करवाता हूं, तो आपको इंप्रूव होने से कोई नहीं रोक सकता। और अगर कहीं ना कहीं वो जो चोर है, शर्कर है, वो काम चोरी करवाने वाला, तो कहीं ना कहीं आपको पीछे करेगा। तो एक बार फॉलो करके देखो, अगर सीको अगर भी अभी भी प्रॉब्लम आती है सीक्वेंस में दोबारा से देखो और फिर उसके बाद डे 16 में पहुंच के देखो, आपको इंप्रूवमेंट देखने को मिल जाएगा। सो आज का डे 16 को बिगिन करते हैं। डे 16 में आपके पास जो लास्ट करवाया था उसी से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे, उन क्वेश्चंस को करना है। प्रैक्टिस सेशन है, सबका ध्यान फोकस यहाँ पे रहना चाहिए कि आपके क्वेश्चंस किस तरीके से प्रेजेंट आ रहे हैं और अटेम्प्ट सबने करने हैं। सो नंबर वन क्वेश्चन आप सबके सामने प्रेजेंट है। देखो रूट सफिक्स है हमारे पास, अब तो प्रैक्टिस भी हो चुकी होगी आप सबकी। रूट और सफिक्स है, मतलब कि जो रूट वर्ड होता है, सफिक्स बोलो या प्रीफिक्स बोलो, मतलब वर्ड के आगे लगने वाला या बाद में लगने वाला। तो ये रहा हमारे पास रूट। इसके बाद हमारे पास क्या आया, मीनिंग। इसका मीनिंग क्या होता है, साइकी का मीनिंग क्या होता है? साइकी का मीनिंग होता है स्पिरिट, सोल या फिर माइंड। अब इससे रिलेटेड हमें एक english वर्ड बनाना है, ठीक है। english वर्ड बनाते हैं, जैसे मैं पहला एक बना देता हूं, पहला बना दिया मैंने पी एस वाई, साइकोलॉजी, ठीक है, साइकोलॉजी। अब ये पहला वोकैबुलरी मैं बना चुका हूं। वीडियो को पॉज करो, जैसे इंस्ट्रक्शंस पहले दिए गए थे, अटेम्प्ट कर दो इसे। नेक्स्ट वन, नेक्स्ट आपका है I A T R E I A, ये मेडिकल हीलिंग के लिए होता है, तो इसी से बना देते हैं word P S Y C H I A T R I S T, psychiatrist. Vocabulary क्या बन गई, साइकाइट्रिस्ट। साइकी वर्ड को इसके साथ जोड़ा और I S T is for person. Third vocabulary, यहां पे आईसी आया है, यहां पे आईसी आया है। आईसी देखो, अगर कोई भी बात बोल दो जिसमें, जैसे मैंने एक वोकैबुलरी अभी आई ऐसी दिमाग में, मैंने क्या बना दिया, फोटोजेनिक बना दिया वोकैबुलरी। देखो फोटोजेनिक, फोटोजेनिक क्या हो जाएगा, जो फोटो से रिलेटेड है, और आईसी लगते ही ये क्या बन गया, एक सफिक्स बन गया। क्या बन गया, सफिक्स बन गया। तो सफिक्स कौन सा सफिक्स होता है, एडजेक्टिव बनाने वाला सफिक्स होता है। आईसी किसी भी वर्ड के आगे लगेगा तो एडजेक्टिव सफिक्स होता है। सोमा आया, बॉडी आया। अब सोमा बॉडी इन दो को कनेक्ट कर देते हैं वोकैबुलरी से। साइको ऐड करा हमने, साइको फिर सोमैटिक, साइकोसोमैटिक, साइकोसोमैटिक मतलब साइकोसोमा बॉडी, याद कर लो पुराने वाले सेशन में क्या बताया था, साइको बॉडी सोमा, मतलब ये बात ये बताता है कि जितनी भी चीजें आपके माइंड में चल रही है वो कहीं ना कहीं आपकी बॉडी पे इफेक्ट लेके आती है, उसको हम क्या बोलते हैं, साइकोसोमैटिक बोलते हैं, psychosomatic. Next is genesis. Genesis का मतलब होता है बर्थ या फिर ओरिजिन, तो यहाँ पे आप क्या यूज कर सकते हो, इसी वर्ड से बना देते हैं साइकोजेनिक, साइकोजेनिक। अब आईसी जो सफिक्स बताया था इसके लिए भी सेम हो जाएगा, इसके लिए भी सेम हो जाएगा, इसके लिए भी सेम हो जाएगा। Third, sixth one, six one is pathos. तो यहाँ पे हम किसको बना देंगे, साइको पैथ बना देते हैं, साइकोपैथ। जैसे मैंने एक वोकैबुलरी आपको सोशियोपैथ बताई थी, वैसी एक आपकी साइकोपैथ भी होती है। मतलब दोनों का मतलब सेम ही होता है, मतलब एक अलग तरीके से रहने वाले अलग तरीके के लोग होते हैं, उनको साइकोपैथ बोला जाता है। नेक्स्ट इज जो वियर्ड एक्ट करते हैं, मतलब कि उनका हरकतें जो होती है अलग होती है, उल्टे काम करेंगे, इवन क्राइम भी कर देंगे, तो वैसे लोगों को क्या बोला जाता है, सोशियोपैथ या फिर साइकोपैथ। साइको मतलब पैथ, पैथ मेडिकल सफरिंग, मतलब क्या सफर कर रहा है, बीमारी है उसे। नेक्स्ट, नेक्स्ट आपका प्रोनाउंसिएशन पे बेस्ड आ गया। जल्दी से वर्ड्स को प्रोनाउंस करते हैं, बोलना है। अगर आप वीडियो को देख रहे हैं, सबको अपने घर में ही बोलना है वोकैबुलरी को। आसपास वाले बोलेंगे ना कि बेवकूफ है, नालायक है या पागल है, या जो भी जिस तरीके का वर्ड बोले, बोलने देना, बट प्रोनाउंसिएशन करना है। मुंह से आवाज निकलेगी, कानों में जाएगी, रिटेंशन बढ़ेगा, रिटेन होगा। इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करोगे तो इंप्रूव होंगे, अदरवाइज प्रॉब्लम रहने वाली है। फिर ये मत बोलना कि इंप्रूव नहीं हो रहे हैं। Psychology, first vocabulary psychology, second psychological, psychological, next psyche, psyche, fourth psychic, psychic, fifth psychopathic, psychopathic, next psychopathy, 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 next psychopath, psychopath, next psychosomatic, psychosomatic, next psychoanalysis, psychoanalysis, next psychoanalytic, psychoanalytic, next psychogenic, psychogenic, next psychotherapy, psychotherapy, next psychotherapist, psychotherapist, and the last one is psychotherapeutic, psychotherapeutic. तो ये वोकैबुलरीज थी, और अगर आपने इन्हें बोला है तो आगे आपका ये जो टेस्ट है ये और भी आसान हो जाएगा। टेस्ट आप सबके सामने प्रेजेंट है, कुछ सेकंड में हटूंगा, पॉज करना, अटेम्प्ट करना अपने अकॉर्डिंग। अगर आप मैच करेक्ट कर पा रहे हो तो इंप्रूवमेंट है, और अगर मैच करेक्ट नहीं कर पा रहे हो तो इंप्रूवमेंट नहीं है।
और ये बात मैं इसलिए बोल रहा हूँ, देखो बेटा एक बार समझ लो, ये बात मैं बीच बीच में इसलिए बोलता रहता हूँ क्योंकि अगर आप इन चीजों को फॉलो करोगे आने वाले टाइम में जब मैं एक वोकैब का सेशन लेके आऊँगा तो वहाँ पे आपको आसान लगेगा कि सर ने ये चीजों को यहाँ पे इस तरीके से कनेक्ट कर दिया है। चलो टाइम तो मैं वेस्ट करवाता नहीं हूँ कभी भी किसी स्टूडेंट का, क्योंकि टाइम मुझे लगता है सबसे इंपॉर्टेंट होता है। तो आपका विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम इसका मैं सोल्यूशन करवाता हूँ। साइकोलॉजी, वहाँ देखने की भी जरूरत नहीं है, मैच करने के लिए वहाँ देखने की जरूरत नहीं है। साइको वर्ड आया, लॉजी के साथ जुड़ा है, लॉजी स्टडी होता है, मतलब माइंड की स्टडी वाला कौन सा मिल रहा है ऑप्शन, ये मिल रहा है, ये हो जाएगा। साइकी, साइकी किसके लिए होता है, माइंड के लिए होता है, तो माइंड, माइंड के लिए कौन सा वाला वर्ड आ रहा है, डिस्क्राइबिंग द इंटरनल, ये रहा माइंड के बारे में, मतलब कि जिसके माइंड और बॉडी, नहीं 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 नहीं, इंटरेक्शन बॉडी भी दे दिया ना उसमें, तो बॉडी वाला ये तो हो नहीं सकता। कुछ और देखो, ठीक है, साइकी बोला जाएगा आपको ये वाला, वंस इनर और मेंटल लाइफ, जो जिसकी, जिसकी की मेंटल लाइफ होती है या सेल्फ इमेज होती है उसको साइकी बोला जाता है। साइकिक अब किसको बोलते हैं, साइकिक बोला जाता है पर्टेनिंग टू द माइंड, किससे रिलेटेड, माइंड से related, extra sensory, extra sensory, extra sensory मतलब क्या, जो मतलब ऐसे अंदाजा लगा देता है, कोई बात बोलता है कि यार ये काम होने वाला है और ये हो जाता है, ऐसा होता है। मतलब किसी का ना सिक्स सेंस बड़ा काम करता है। मैं बोलता हूँ मेरे स्टूडेंट्स का ना सिलेक्शन होने वाला है जो इस सेशन को देख रहा है और इंस्ट्रक्शन फॉलो कर रहा है, मेरा भी सिक्स सेंस काम करता है, ठीक है। तो मतलब जिसका सिक्स सेंस काम कर रहा है, मतलब कि जो कोई बात बोलता है और वो बात हो जाती है, उस पर्सन को क्या मतलब साइकिक बोला जाएगा। उस किस तरीके से साइकिक, मतलब इसमें कोई रीजन नहीं होगा, कोई राइम रीजन नहीं होगा कि इसने पता नहीं किस राइम रीजन से बोल दिया। मेरी क्लास में एक बच्चा बैठा, मैंने उसको देखते ही बोला कि बेटा आपका सिलेक्शन होने वाला है, ऐसी मतलब दिमाग में आया, फीलिंग्स ही आई और उस बच्चे का क्वालिफाई भी हो गया। तो मतलब क्या हो जाता है, उसमें कोई राइम रीजन नहीं रहेगा, बट स्टिल वो जो बात बोली जाएगी वो हो जाएगी। तो वैसे आप क्या बोलोगे, साइकिक बोलोगे। क्या बोलोगे, साइकिक बोलोगे। नेक्स्ट इज साइको, माइंड को पैथोस के साथ जोड़ा है, सफरिंग के साथ। ये भाई डिस्टर्बेंस वाला कहाँ पे ऑप्शन, ये रहा, तो ये आपका ए में आ जाएगा। नेक्स्ट है साइकोसोमैटिक, सोमैटिक, सोमा बॉडी के लिए होता है, साइको माइंड के लिए होता है, तो साइकोसोमैटिक का ऑप्शन कहाँ पे आ जाएगा, describing the interaction of mind and body, तो यहाँ पे आपका सी बन जाएगा। तो ये रहे आपके सामने कुछ इनके ऑप्शंस। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चंस आपके सामने ये रहे, जल्दी से इसको अटेम्प्ट कर दो, स्क्रीन पे मैं हूँ नहीं, पॉज करके अटेम्प्ट कर लो। अब मैं सोल्यूशन आपके सामने प्रोवाइड कर रहा हूँ। तो ये रहे आपके सामने ऑप्शंस। साइको एनालिसिस, साइको एनालिसिस जिसमें कि आपका ये फ्रूडियन टेक्निक हुआ करता था, ठीक है, जो अभी देख रहे हैं, पहले वाले सेशन को देखना सब क्लियर हो जाएगा। साइकोजेनिक, जेनेसिस बर्थ के लिए, ओरिजिन के लिए यूज होता है, तो बर्थ ओरिजिन वाला कौन सा ऑप्शन है, ये तो सीधा ही आ गया, ओरिजिनेटिंग इन माइंड और इमोशंस।
Next, psychotherapy. Psychotherapy, psychotherapy general term for psychological treatment. And psychopath, psychopath होता है person lacking in social conscience और इनर सेंसर। तो वैसे पर्सन को हम क्या बोलते हैं? साइकोपैथ बोलते हैं। सारे के सारे इसी तरीके से मैच हो गए, स्ट्रेट ही मैच हो गए, ठीक है। अगर आंसर सही है बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज सेशन को दोबारा से देखो, पहले वाले सेशन को देखो, क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट ट्रू फॉल्स, जल्दी से पॉज करो, अटेम्प्ट करो। सोल्यूशन ये रहा आपके सामने। सोल्यूशन में number one, psychological treatment aims at sharpening the intellect. क्या साइकोलॉजिकल ट्रीटमेंट जो होता है, जो आपका माइंड का ट्रीट करवाता है कोई इंसान, जैसे साइकाइट्रिस्ट होगा या साइकोलॉजिस्ट होगा जिससे आप बात कर रहे हो कि आपके दिमाग में कोई प्रॉब्लम तो नहीं चल रही है, क्या वो आपका इंटेलेक्ट बढ़ाता है? इंटेलेक्ट मतलब क्या आपकी एजुकेशन का मतलब अंडरस्टैंडिंग, नॉलेज को बढ़ा देगा कि आप पॉलिटिकल में भी बात कर पाओ, पॉलिटिकल इश्यूज पे या इकोनॉमी पे इश्यूज पे बात कर पाओ, तो वहाँ पे वो तो नहीं बढ़ाने वाला है, वो तो सिर्फ आपके माइंड को हील करेगा। इसीलिए यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा? फॉल्स हो जाएगा। साइकिक फिनोमेना, जो साइकिक ब्रेन वाला, माइंड वाला फिनोमेना होता है, can be explained on rational और फिजिकल ग्राउंड। क्या फिजिकल ग्राउंड में बताया जा सकता है? अरे ये माइंड वाला है, इंटरनल होता है, सब कुछ इंटरनल होता है, फिजिकल ग्राउंड्स में नहीं होता, तो फॉल्स हो जाएगा। Next, psychopathic personalities are normal and healthy. Psychopath पागल होते हैं, हरकत करने वाले, उल्टे लोग क्राइम कर देते हैं, तो नॉर्मल तो हेल्थी तो हो ही नहीं सकते, फॉल्स। और psychosomatic symptoms is caused by organic disease. जो साइकोसोमैटिक होता है वो ऑर्गेनिक डिजीज से होता है, नहीं वो माइंड से होता है। ऑर्गेनिक ये मतलब जो आपके खाने वाली चीजें रहती हैं उनको, उनके बारे में बात नहीं चल रही है, बात चल रही है माइंड से। जो माइंड से बीमारी जनरेट होती है उसको साइकोसोमैटिक बोलते हैं। तो ये भी आपका क्या हो जाएगा? फॉल्स हो जाएगा। I hope सबके आंसर जबरदस्त रहे हैं, करेक्ट रहे हैं, शानदार रहे हैं। अब आ जाता है नेक्स्ट वाले स्टेटमेंट फाइव पे। स्टेटमेंट फाइव को देखें और अटेम्प्ट करें। स्टेटमेंट फाइव में यह बात बोली गई है कि every therapist uses psychoanalysis. भाई सारे साइको एनालिसिस थोड़े ना करते हैं। साइको एनालिसिस वही जो लेटा के आपसे पूछा जाता है, आँखें बंद करवा के आपसे, या फिर सुलाया जाता है फिर आपसे पूछते हैं, वो साइको एनालिसिस होता है, जो फ्रूडियन टेक्निक वाला मैंने आपको बताया था। तो वहाँ पे हर थेरेपिस्ट नहीं करता, कोई थेरेपिस्ट ऐसे क्वेश्चन भी पूछता है, कई ऐसे भी होते हैं जो आपके माइंड को रीड करते हैं, जैसे मैंने आपको साइकोलॉजिस्ट बताया था SSC वाले स्टूडेंट को, ठीक है। Next is psychogenic. Psychogenic illness originates in the mind of emotions. Psychogenic illness होती है वो कहाँ पे? माइंड और इमोशंस, ये ट्रू हो जाएगा आपका, सही बात है। Next, psychotherapist must have a medical degree. जरूरी नहीं है कि उनके पास मेडिकल डिग्री है यार, एम ए साइकोलॉजी कर लो, आपको ट्रीट कर सकते हो लोगों को। Next one is psychoanalytically oriented therapy uses, true, सही बात है भाई। Next, psychopath is often a criminal, true, ये भी आपका क्या हो जाएगा? ट्रू हो जाएगा। नेक्स्ट, अब ये थोड़ा सा हार्ड रहता है स्टूडेंट्स के लिए, हार्ड इसलिए क्योंकि ये इसमें आपको लिखने पड़ती है वोकैबुलरीज। अब अगर आपने लिख दी है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं लिखी है तो सोल्यूशन करवाने के लिए मैं हूँ। बट कोशिश करा करें कि जब आप ऐसे एक्सरसाइज को देखते हैं ना, कहीं प्रॉब्लम आ रही है, सीधा कमेंट पे लिखा करो वोकैबुलरीज को। अगर आपने हैबिट बना ली, यार कमेंट देखो ना, आप कमेंट पता नहीं कहाँ कहाँ कमेंट करते रहते हो, कहीं इंस्टा में करेंगे, कहीं यूट्यूब पे करेंगे, जो फालतू की वीडियो होंगी, ये तो पढ़ने वाली वीडियो है, इसमें आपको कमेंट करने के लिए बोला जा रहा है, इसमें क्यों नहीं करते हो? लिखो तो वोकैबुलरी को याद रहेगा कि कमेंट करा था, और कभी एक साल बाद भी देख लिया ना वो अपना कमेंट, तो याद होगा कि हमने उस समय वोकैबुलरी पढ़ी थी यहाँ पे। देखा, ये रिटेंशन के तरीके रहते हैं। वंस इनर और मेंटल लाइफ, इसको क्या बोला जाएगा? वंस इनर और मेंटल लाइफ और सेल्फ इमेज, तो इसको हम बोलते हैं साइकी। ये क्या बन जाता है आपका? साइकी बन जाएगा, इसको हम साइकी बोलेंगे, ठीक है। Self image, mental life. Next, the adjective for denote that denotes the interaction specially in illness between mind and body. Mind के लिए देखो घबराना क्या है, माइंड आया, माइंड के लिए आपने लिखा साइकी, ठीक है, और फिर बॉडी के लिए सोमा वर्ड बताया था, तो साइको लिखा है, साइकोसोमैटिक, और सोमैटिक आईसी मैंने आपको बताया था एक एडजेक्टिव सफिक्स होता है, ठीक है, साइकोसोमैटिक। नेक्स्ट, मेंटली और इमोशनली डिस्टर्ब्ड, जो मेंटली और इमोशनली डिस्टर्ब होगा साइको लिखो और फिर पैथ लिखो, साइकोपैथिक लिख देते हैं, साइकोपैथिक, जो डिस्टर्ब रहेगा उसको साइकोपैथिक बोलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने है, पॉज करके अटेम्प्ट कर दो, सोल्यूशन तो ये रहा आपके सामने। फिर study of behaviour, study behaviour, psycho बनाओ और फिर लॉजी बना दो, साइकोलॉजी, साइकोलॉजी। एक्स्ट्रा सेंसरी जो अभी बताया था आपको, साइकिक बताया था, बोला था ना साइकिक जो मतलब बिना राइम रीजन के कोई बात बोल दे और वो हो जाए। ट्रीटमेंट फॉर फ्रीक्वेंट टेक्निक्स, इसको बोला जाएगा साइको एनालिसिस, साइको एनालिसिस, इसको बोलेंगे psycho analysis. Next is pertaining to the study of behaviour, behaviour की स्टडी को हम क्या बोलेंगे, जो स्टडी रहेगी तो ऑब्वियसली हम क्या बोलेंगे इसे, साइकोलॉजिकल, साइकोलॉजिकल, ठीक है। साइकोलॉजिक होता वो भी एडजेक्टिव बनता, बट यहाँ पे इसके लिए हमारे पास एक एडजेक्टिव सफिक्स कल होता है, ये भी एडजेक्टिव सफिक्स है, मतलब जो बाद में ऐड होता है और एडजेक्टिव बनाता है। तो पर्टेनिंग, पर्टेनिंग मतलब related to the study of behaviour, adjective लिखा है, वोकैबुलरी साइकोलॉजिकल, और ये स्टडी ऑफ बिहेवियर था तो वहां पे साइकोलॉजी लिखा गया था। नेक्स्ट, ये रहे नेक्स्ट क्वेश्चंस आपके सामने, जल्दी से इसको भी अटेम्प्ट कर दें। अगेन वीडियो को आप साथ साथ पॉज कर सकते हो, पॉज करके अटेम्प्ट कर सकते हो। तो सोल्यूशन की बात बोले तो सोल्यूशन ये आ गए आपके सामने। अब सोल्यूशन क्या है? ऑफ मेंटल और इमोशनल ओरिजिन। तो इसको क्या बताया था मैंने आपको, साइको वर्ड लिखना है मेंटल इमोशनल के लिए, और जेनिक यूज कर दो, जेनिक। मैंने आपको वोकैबुलरी बताई थी, जो जेनेसिस होता है वो बर्थ या ओरिजिन के लिए यूज करा जाता है, बर्थ या फिर ओरिजिन के लिए। Next, general term for treatment of emotions disorders, emotional disorders को ट्रीटमेंट के लिए हम क्या बोलेंगे, क्या बोलने वाले हैं जल्दी से बता दो। अगर आपके दिमाग में आ रहा है तो कमेंट बॉक्स में लिख दो, क्योंकि मैं भी सोच रहा हूं क्या बोलते होंगे। साइकोथेरेपी, साइकोथेरेपी। अगर इस बीच में आपने कमेंट बॉक्स में लिख दिया या आपके दिमाग में भी आ गया, बहुत अच्छी बात थी। Next is anti social person, तो उसको क्या बोला जाएगा, साइकोपैथ। उस पर्सन को हम क्या बोलने वाले हैं, psychopath. That person is psychopath, उसे साइकोपैथ बोला जाएगा। तो ये थे आपके सामने आंसर्स। आई होप सबको समझ में आया है। जो इंस्ट्रक्शंस मैं बार-बार आपको दे रहा हूं, प्लीज उन इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करें, पढ़ते रहे, मेहनत करते रहे, इंप्रूवमेंट लेते रहे, ठीक है। सो मेरी तरफ से यही है एक विश सारे स्टूडेंट्स के लिए, जल्दी सीखें और जल्दी क्वालिफाई करें। दैट्स ऑल। जय हिंद एवरीवन।